Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
अगर फ्रेंड्स आपके पास वीवो का T2 Pro है तो आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे इसी फोन की top 65 plus tips and trick और कुछ हिडन फीचर जिनका यूज करके आप इस फोन को काफी अच्छे से यूज कर सकते हो एंड काफी शॉर्टकट तरीके से यूज कर सकते हो। जितना फोन देखने में स्मार्ट है उससे ज्यादा स्मार्ट फीचर भी देखने को मिल जाते हैं इस फोन में, जिनके बारे में आज आपको पता चलेगा। जैसे कि आपकी फोन की स्क्रीन ऑन होगी और आप इस फोन को सेक करेंगे, फोन की फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इसी तरह से आप स्क्रीन को डबल टैप करेंगे, डबल टैप करके ऑन कराएंगे तो इस तरह से आप ऑन ऑफ भी करा सकते हैं। एंड आपका फोन कुछ इस तरह से रखा होता है, जैसे आप इस फोन को पिकअप करते हैं फोन का स्क्रीन ऑटोमेटिक देख सकते हैं ऑन हो गया है। तो ऐसे बहुत सारे हिडन फीचर्स फोन में आपको देखने को मिल जाते हैं जिनके बारे में आज आपको पता चलेगा। तो चलिए करते हैं इस वीडियो को शुरू और जानते हैं इस फोन के अमेजिंग हिडन फीचरों के बारे में। इस फोन में फ्रेंड्स आपको ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड का फीचर देखने को मिल जाएगा। अगर आप उसको ऑन करना चाहते हैं तो फोन की डायल को ओपन करके थ्री डॉट पर क्लिक कीजिए और कॉल सेटिंग पर क्लिक कर लीजिए। यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर मिल जाएगा। आपको दो डिफरेंट फीचर देखने को मिल जाते हैं कॉल को रिकॉर्ड कराने के। अगर आप सभी नंबर की ऑटोमेटिक कॉल को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके रखिए, सभी नंबर की ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड हो जाएगी। किसी दो चार नंबर की कॉल को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट करके कस्टम पर क्लिक कीजिए, प्लस के आइकन पर जाइए, यहाँ से आप कॉन्टैक्ट में से नंबर को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ आप नंबर को ऐड करके भी कर सकते हैं एंड यहाँ पर रिसेंट जो आपकी कॉल आई हुई होंगी वो नंबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, तो यहाँ से भी आप सेलेक्ट कर पाओगे। आप इस फोन में स्क्रीनशॉट लेने के लिए सिंपल थ्री फिंगर से इस तरह से डाउन करते होंगे, आप एक नॉर्मली स्क्रीनशॉट को ले पाते होंगे। इस फोन में आपको डिफरेंट फीचर स्क्रीनशॉट के देखने को मिल जाते हैं, चलिए उनके बारे में जानते हैं। इस फोन में आपको मिलता है फनी स्क्रीनशॉट का एक अमेजिंग फीचर, जिसके लिए आपको करना है कंट्रोल पैनल कुछ इस तरह से ओपन, एस कैप्चर पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ फनी स्क्रीनशॉट का फीचर मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे तीन ऑप्शन आप अलग-अलग तरह के देख पाओगे। अगर आप पहले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो अलग-अलग आपको इमोजी देखने को मिल जाती है। जिस एरिया का आपको इस तरह का स्क्रीनशॉट बनाना हो तो यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए कुछ इस तरह से, एंड यहाँ पे आप इसको रोटेट वगैरह भी कर सकते हैं, ये भी फीचर रहेगा। इसके बाद आप यहाँ पे सेव पर क्लिक कर दीजिए तो कुछ इस तरह का ये स्क्रीनशॉट सेव हो जाएगा। इसके अलावा कुछ और भी फीचर यहाँ पे मिलेंगे। तो फनी स्क्रीनशॉट पर जाने के बाद आपको यहाँ पर तीन डिफरेंट फीचर मिलेंगे जो कि मैंने आपको बताया था। लेस स्क्रीनशॉट पर जब आप क्लिक करेंगे अब आप एरिया को सेलेक्ट कर सकते हो अपने हिसाब से, जिस एरिया का आपको स्क्रीनशॉट चाहिए वो आप कुछ इस तरह से बना पाओगे। तो है ना काफी अच्छा फीचर, तो आप चाहें तो इसको इस तरह से भी स्क्रीनशॉट इस फोन में बना सकते हो। इसके अलावा आप चाहें तो यहाँ पे अपने हिसाब से भी सेलेक्ट कर सकते हो, स्क्रीन पर लिख सकते हो, ये भी फीचर रहते हैं। तो अगर आप स्क्रीन पर लिख के कुछ स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक कीजिए डूडल स्क्रीनशॉट पर, आप स्क्रीन पर कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर अपना नाम लिख रहा हूँ तो आप इस तरह से नाम लिख कर या फिर कुछ भी लिख सकते हैं जो कि आपका कुछ इस तरह का स्क्रीनशॉट बन जाएगा। इसके अलावा इस फोन में आपको देखने को मिल जाता है एरिया वाइज सेलेक्ट करने का ऑप्शन भी, तो इसके लिए आप फनी स्क्रीनशॉट पर जाने के बाद इस ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए। जिस एरिया का अब आपको स्क्रीनशॉट चाहिए वो आप कुछ इस तरह से भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो काफी डिफरेंट फीचर्स फोन में आपको स्क्रीनशॉट से रिलेटेड देखने को मिल जाते हैं जो काफी यूजफुल भी है। इस फोन की कलर यूआई को आप बदल सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पर ये यूआई कलर देख रहे हैं, आप चाहें तो यहाँ पर इसको चेंज कर सकते हैं। जिसको चेंज करना है तो स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन कीजिए, यूआई कलर पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको अलग-अलग कलर देखने को मिल जाते हैं। जिस भी कलर में आप यूआई कलर को सेट करना चाहते हैं उस पर क्लिक कर दीजिए, ये आपका सेट हो जाएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पे जो वॉलपेपर सेट रहता है, इस वॉलपेपर में कितने यहाँ पे कलर हैं वो आपको नीचे की साइड में देखने को मिल जाएंगे। तो वॉलपेपर से उठाए हुए कलर आपको यहाँ पे मिलेंगे और अपने फेवरेट कलर को आप रखना चाहते हो तो यहाँ से आप सेट करके रख सकते हैं। ये काफी अच्छा फीचर है। आप जिस कलर को दिखाना चाहते हैं यहाँ पे अपने कंट्रोल पैनल में, वो आप यहाँ पे इस तरह से बदल पाएंगे। जब आप स्क्रीन के पेजेस को कुछ इस तरह से चेंज करते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे एक नॉर्मली इफेक्ट आपको देखने को मिलता है, मतलब नॉर्मली पेज आपका चेंज होता है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर इफेक्ट्स को ऐड कर सकते हैं। जिसको ऐड करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन कीजिए, होम सेटिंग पर क्लिक कीजिए, साइडिंग इफेक्ट्स आपको देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर जो भी अच्छा लगे वो आप इस तरह से चेक कीजिए पहले। अब जो भी आपको अच्छा लगता है उसको अप्लाई कर दीजिए। अब स्क्रीन को पेज को कुछ इस तरह से चेंज होते हुए आप देख पाएंगे। इस फोन के जो ऐप्स आइकन आप देख रहे हैं, आप इनको राउंडेड एंड कॉर्नर भी हिसाब से सेट कर सकते हैं। इन सबको सेट करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करके होम सेटिंग पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है rounded corner and size icon, इस पर क्लिक करना है। अब जितना आप राउंड करना चाहते हैं उनको आप सेट कर सकते हैं कुछ इस तरह से। लार्ज एंड स्मॉल भी आप यहाँ पर ही क्लिक करके कर पाओगे। तो जितना आप लार्ज करना चाहते हैं अपने ऐप्सों के लिए वो आप यहाँ पे सेट कर लीजिए। अब आप देखोगे कुछ इस तरह के आपके ऐप्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, जो कि काफी अच्छा है। अगर आप बड़े ऐप्स को देखना चाहते हैं स्क्रीन पर तो वो भी ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो इस तरह से आप इनको सेट कर सकते हैं। इस फोन की स्क्रीन पर दो ऐप्स को आप एक साथ यूज कर सकते हैं। इस फोन में मिल जाता है आपको स्प्लिट स्क्रीन का फीचर, जिसको आप ऑन कराना चाहते हैं तो बहुत आसानी से कर पाएंगे। तो पहले किसी भी एक ऐप्स को ओपन कीजिए, जिसके बाद आपको थ्री फिंगर से इस तरह से अप करना है। तो आपका ये फोन जिस ऐप्स को आपने किया होगा वो स्प्लिट स्क्रीन में ऑन हो जाएगा। नीचे की ओर आपको बहुत सारे ऐप्स देखने को मिलेंगे। किसी भी ऐप्स को अगर आप स्प्लिट स्क्रीन में ऑन कराना चाहते हैं तो इस तरह से क्लिक कर दीजिए। अब आप देखोगे दो ऐप्स आपके यहाँ पे एक साथ काम कर रहे हैं। अगर आप किसी एक ऐप्स को ज़्यादा एरिया में यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके आप वो भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा फीचर हो जाएगा। एंड यहाँ पे ऊपर वाले को चाहें तो नीचे भी कर सकते हैं। तो इस तरह से क्लिक कर दी तो ये भी आपका स्विच हो जाता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स इस फोन में डुअल ऐप्स का आप यूज़ कर पाएंगे। इस फोन में आपको ऐप ड्रॉइड सेट किया हुआ देखने को मिलता है। इस तरह से आप ऐप्स को ओपन करा दें तो सभी ऐप्स आपके ओपन हो जाते हैं। आप सभी ऐप्स को होम स्क्रीन पर ही शो करा सकते हैं, स्टैंडर्ड मोड का यूज कर सकते हैं। इसके लिए सेट करना स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करके होम सेटिंग पर क्लिक कीजिए, होम स्क्रीन स्टाइल पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे स्टैंडर्ड का फीचर देखने को मिल जाएगा। यहाँ क्लिक करके सभी ऐप्स आप अपनी होम स्क्रीन पे शो करा सकते हैं। इस फोन में आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलते हैं। आप चाहें तो इन्हें हाइड कर सकते हैं, लगा सकते हैं जैसा नेविगेशन, या फिर आप बटन का डायरेक्शन चेंज करना चाहें तो वो भी ऑप्शन अवेलेबल रहेगा। इनको सेट करने के लिए चले जाइए फोन की सेटिंग में, स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको देखने को मिल जाएगा सिस्टम, इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको सिस्टम नेविगेशन पर क्लिक करना है और अगर आपको बटन की सेटिंग करना है तो वो ऑप्शन रहेगा। जैसा नेविगेशन यूज करना है तो ये आप कर सकते हो। यहाँ पे एक लाइन आपको देखने को मिलती है, इसको आप इस तरह से हाइड कर पाएंगे। अब जेस्चर की मदद से आप ऐप्स को भी स्विच कर सकते हैं। अब जैसे कि आप यहाँ पर हैं क्रोम में, क्रोम से पहले जिस ऐप्स का आप यूज कर रहे थे उसमें जाने के लिए सिंपल आप इस तरह से क्लिक कराइए तो आप दूसरे ऐप्स के अंदर स्विच हो जाएंगे। तो इस तरह से आप स्विच करा सकते हैं, बस सिंपल तरीका है। तो आप जेस्चर की मदद से ये फीचर का भी यूज कर सकते हैं। इस फोन की स्क्रीन को आप डबल टैप करके इस तरह से लॉक कर सकते हैं, डबल टैप करके स्क्रीन को ऑन भी करा सकते हैं। इस फीचर को ऑन करना चाहते हैं तो चले जाइए फोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा स्क्रॉल डाउन करने पे शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको स्मार्ट मोशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको मिल जाता है स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ का फीचर। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अगर आप डबल टैप करके स्क्रीन को लॉक करना चाहती हैं तो इस फीचर को ऑन कीजिए, तो स्क्रीन आपकी लॉक हो जाएगी। अगर आप चाहती हैं डबल टैप करके स्क्रीन आपकी ऑन हो जाए तो आप इस फीचर को यहाँ से ऑन कीजिए, तो आपकी स्क्रीन इस तरह से ऑफ होगी। डबल टैप कराएंगे आपका स्क्रीन इस तरह से ऑन हो जाएगा। तो सभी फीचर आपको यहीं पर देखने को मिल जाएंगे, इनको आप ऑन करा सकते हैं। इस फोन में जैसे आप फोन को पिकअप करते हैं वैसे स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाए तो आप चाहें तो इस फीचर को यहाँ पर आकर ही ऑन करा पाएंगे। इसके लिए आपको राइज टू वेक वाले फीचर को ऑन करना है। अब आपका फोन कुछ इस तरह से स्क्रीन ऑफ टेबल पर रखा होगा, जैसे फोन को आप पिकअप करेंगे फोन का स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। तो इस तरह से आपको राइज टू वेक वाला फीचर यहाँ पे काम करता है। इस फोन में आपको डुअल ऐप्स का भी फीचर देखने को मिल जाता है। किसी भी ऐप्स का अगर आप क्लोन ऐप यूज करना चाहते हैं, डुअल ऐप बनाना चाहते हैं, तो फोन की सेटिंग में जाने के बाद ऐप्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ क्लिक करके ऐप क्लोन पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे वो सभी ऐप्स देखने को मिल जाएंगे जिनका आप इस फोन में डुअल ऐप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ आके किसी भी ऐप्स का डुअल करना है तो कर सकते हैं बहुत आसानी से। इस फोन में आप इंटरनेट का यूज करते हैं, उसका स्पीड कितना आ रहा है तो उसके बारे में भी जान सकते हैं। By default net speed meter का भी फीचर दिया गया है। इसको ऑन करना चाहते हैं तो फोन की सेटिंग को ओपन कराइए, यहाँ पर डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिए। जिसके बाद स्क्रॉल करने पे आपको मिलेगा स्टेटस बार, यहाँ क्लिक करना है और show real time network speed को ऑन कर देना है। अब आपके फोन में क्या नेट स्पीड आ रही है वो आप स्टेटस बार में देख पाओगे। इस फोन की बैटरी परसेंटेज अगर आपको शो नहीं हो रही तो यहीं पर ये फीचर भी देखने को मिल जाएगा, तो बैटरी परसेंटेज भी आप यहीं से ऑन करा सकते हैं। जब आप इस फोन को पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करते हैं तो यहाँ पर आपका गूगल असिस्टेंट ऑन हो जाता है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे इसको रिप्लेस कर सकते हैं। फोन को स्विच ऑफ करने के लिए अभी आपको अगर यूज करना है तो power button and volume button आपको इस तरह से प्रेस करने होते हैं, तब ये ऑप्शन आते हैं। अगर आप चाहें तो प्रेस एंड होल्ड करने पे यही ऑप्शन सेट कर सकते हैं। इनको सेट करना चाहते हैं तो चले जाना है फोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको मिलेगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, यहाँ पर क्लिक करना है। Press and hold power button का फीचर देखने को मिलेगा, यहाँ पर क्लिक कीजिए। जिसके बाद इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से सेलेक्ट करके रखना है। आप प्रेस एंड होल्ड करेंगे पावर बटन को तो कुछ इस तरह से आपको पावर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इस फोन में आपको सुपर एमोलेड का सपोर्ट देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आप इस फोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को शो करा सकते हैं। इस फोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑन करना चाहते हैं तो फोन की सेटिंग में जाके lock screen and wallpaper click कीजिए, जिसके बाद आपको देखने को मिल जाएगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर। इसको यहाँ से ऑन कर लीजिए। अब यहाँ पे होम स्क्रीन के लिए आप किस तरह का क्लॉक्स दिखाना चाहते हैं, किस तरह के आप ऑलवेज ऑन को शो कराना चाहते हैं, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। बहुत डिफरेंट डिफरेंट आपको क्लॉक्स देखने को मिल जाएंगी एंड यहाँ पे आपको एनालॉग्स एंड डिजिटल क्लॉक सभी तरह की देखने को मिल जाते हैं। किस तरह आपको क्लॉक शो कराना है या फिर आप किसी तरह का मैसेज डालना चाहते हैं लॉक स्क्रीन पर, वो सभी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आपने कुछ भी सेट किया वही आपकी लॉक स्क्रीन पर शो हो जाएगा, जो भी आपने सेट किया हुआ होता है। तो इस तरह से आप सेट कर लीजिए एंड यहाँ पर सेव पर क्लिक कीजिए। किस तरह का आपको ये शो कराना है लॉक या इस तरह से, या फिर ये, ये भी डिजाइन आपको सब मिल जाएगा। तो जितना आप बड़ा करना चाहते हैं इस टाइटल को एंड कितना का छोटा करना चाहते हैं वो सभी ऑप्शन रहेंगे। कलर भी आप इनका चेंज कर सकते हैं एंड इसको अप्लाई करने पे आप लॉक स्क्रीन पर इसको देख पाएंगे। कुछ और भी यहाँ पर सेटिंग कर सकते हैं, तो ये भी आपको सभी डिफरेंट तरह के फीचर देखने को मिल जाते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे किसी तरह का अपना क्लॉक्स वगैरह हो या फिर इस तरह का कोई इमोजी हो, कुछ भी स्टेटस हो, वो सब लॉक स्क्रीन पर आप शो करा सकते हैं। तो ऑलवेज ऑन फीचर इस फोन में काफ़ी अच्छा दिया गया है। यहाँ पे आप डिस्प्ले मोड पर भी सेलेक्ट कर सकते हैं किस तरह से किस समय तक आपका डिस्प्ले ऑन रहना चाहिए ऑलवेज ऑन के लिए, या फिर ऑल डे यहाँ पर ऑन होना चाहिए, ये भी आप सेट कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे से आप इसको कस्टमाइज कर पाएंगे। एक बार बैक बटन को यहाँ से प्रेस करेंगे तो आपको लॉक स्क्रीन सेटिंग का फीचर मिल जाएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आप लॉक स्क्रीन की सेटिंग कर सकते हैं। अब जैसे कि लॉक स्क्रीन स्टाइल पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लॉक स्क्रीन की स्टाइल को आप चेंज कर पाएंगे, डाउनलोड कर पाएंगे, या आप थीम से जाके थीम स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आप लॉक स्क्रीन के लिए कोई भी टेक्स्ट मैसेज डाल सकते हैं। लॉक स्क्रीन टेक्स्ट पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे कोई कॉन्टैक्ट नंबर डालना हो या फिर आप कुछ मैसेज डालना चाहें तो आपको इस तरह से डाल के सेव करना है। अब लॉक स्क्रीन होने पर आपको कुछ इस तरह से यहाँ पर ये शो हो जाएगा। तो इस तरह से कभी भी आपको कुछ मैसेज वगैरह डालना हो लॉक स्क्रीन के लिए तो वो सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दो शॉर्टकट भी देखने को मिलते हैं लॉक स्क्रीन पर ही, जो कि आप यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हैं, एक इस साइड एक इस साइड। तो यहाँ पे आप चाहें तो इनको रिप्लेस कर सकेंगे। तो लेफ्ट वाले को रिप्लेस करना है तो यहाँ से आप डिफरेंट शॉर्टकट को सेट कर सकते हैं। एंड यहाँ से क्लिक करने के बाद आप डिफरेंट ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर चाहें तो किसी को भी आप यहाँ से हटा सकते हैं, ये भी फीचर आपको मिल जाएगा। इस फोन में आपको डिफरेंट डिफरेंट एनिमेशन स्टाइल देखने को मिल जाती है। बहुत सारे डायनेमिक इफेक्ट्स इस फोन में आप ऐड करा सकते हो अपने हिसाब से, जैसे कि चार्जिंग एनिमेशन इफेक्ट्स आपको चेंज करना हो, फिंगरप्रिंट एनिमेशन इफेक्ट्स आपको चेंज करना हो, बहुत सारे इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे। उनको सबको सेट करना है तो चले जाना है फोन की सेटिंग में। यहाँ पर आपको डायनेमिक इफेक्ट्स का फीचर मिल जाएगा, इस पर क्लिक कीजिए। अगर आपको होम स्क्रीन जो एनिमेशन होता है उसको बदलना है तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए। अब आप डिफरेंट तरीका एनिमेशन यहाँ पर देख पाओगे, जिस तरह से आपका ऐप ओपन होना चाहिए वो फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे आपका इंटरफेस ओपन होता है वो आप यहाँ पर देख पाओगे। इसके अलावा अब जब आप स्क्रीन को अनलॉक करते हैं तो किस तरह का इंटरफेस आपके सामने आना चाहिए वो भी आप यहाँ पर सेट कर पाओगे। तो बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट यूनिक आपको यहाँ पर ये फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो जैसे कि आपने ये अप्लाई किया, अब आपकी स्क्रीन इस तरह से ऑफ है, जैसे आप स्क्रीन को अनलॉक कराएंगे तो कुछ इस तरह का आप यहाँ पर इफेक्ट्स को देख पाएंगे। तो बहुत सारे आपको होम स्क्रीन के लिए डायनेमिक इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। फिंगरप्रिंट आइकन एनिमेशन पर क्लिक करके आप ऑलवेज ऑन पर जो आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन देखने को मिलता है वो आप यहाँ से चेंज कर पाओगे। इसके अलावा अगर आप एनिमेशन को चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे वो भी फीचर देखने को मिल जाता है। आपको डिफरेंट डिफरेंट एनिमेशन देखने को मिल जाएंगे। जब आप इनको अनलॉक कराएंगे स्क्रीन पर, स्क्रीन ऑन होगा तो इस तरह का एनिमेशन आपको स्क्रीन पर देखने को मिलेगा। जैसे आप फिंगरप्रिंट एनिमेशन को अपने स्क्रीन पर टच करेंगे। यहाँ पे आपको फेस एनिमेशन का भी फीचर देखने को मिलता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद फेस एनिमेशन भी आप बदल पाओगे। आपको डिफरेंट यहाँ पे एनिमेशन देखने को मिल जाते हैं, इनको भी आप रिप्लेस कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आपको चार्जिंग एनिमेशन का फीचर देखने को मिलेगा। जब आप चार्जिंग करते हैं फोन को तो किस तरह का एनिमेशन स्क्रीन पर शो होना चाहिए वो फीचर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो जो भी अच्छा लगे आप उसको अप्लाई करके रख सकते हैं। इसके अलावा यूएसबी को जब आप इंसर्ट करते हैं तो किस तरह का इफेक्ट आना चाहिए वो भी आप यहाँ पर बदल पाओगे। जब आप एक स्टेप वापस आएंगे तो यहाँ पर आपको यूएसबी के बाद नीचे मिलेगा स्क्रीन ऑफ।
ऑन ऑफ का फीचर। स्क्रीन ऑफ होने पर किस तरह का इफेक्ट्स तो होना चाहिए स्क्रीन पर वो आप सेट कर सकते हैं। आप जैसे कि हमने इसको सेट किया, स्क्रीन पर जब लाइट आएगी तो इस तरह से आएगी। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको ये इफेक्ट्स भी यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आप अपने हिसाब से जो भी सेट करना चाहें वो कर सकते हैं। इस फोन में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले का फीचर देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आप इस फोन में डार्क मोड काफी अच्छे से सेट कर सकते हैं। डार्क मोड को सेट करने के लिए चले जाना है फोन की सेटिंग में, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पर डार्क थीम को देख पाएंगे, तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, फोन सभी आपका डार्क मोड पर सेट हो जाएगा। जब आप डार्क थीम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इसको शेड्यूल भी कर सकते हैं एंड कुछ सेटिंग और कर सकते हैं। जैसे कि आप चाहते हैं ऑटोमेटिक ये ऑन होना चाहिए, ऑटोमेटिक डिसेबल, तो यहाँ से इस फीचर को ऑन कीजिए। अब नाइट होने पर ऑटोमेटिक ये ऑन हो जाएगा और दिन होगा वैसे ये ऑटोमेटिक हट जाएगा। तो यहाँ पे आप इसको भी यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं एंड आप चाहें तो अपने हिसाब से इसका टाइमर भी सेट कर सकते हैं, ये भी फीचर आपको मिल जाता है। तो किस टाइम आपको ऑन कराना है, किस टाइम बंद करना है, ये आप सेट कर पाओगे। एंड यहाँ पर आप डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में कुछ और फीचरों को भी देख पाओगे, जैसे कि स्क्रीन कलर का फीचर यहाँ पे आप प्रो के लिए सेलेक्ट कर सकते हो एंड ब्राइट के लिए सेट कर सकते हो। आप स्क्रीन कितना ब्राइट करना चाहते हैं, फिर रखना चाहते हैं, फिर स्टैंडर्ड रखना चाहते हैं, वो ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो जितना अच्छा आपको करना है डिस्प्ले क्वालिटी वो आप यहाँ पर आके कर लीजिए। एंड स्क्रॉल करने पे आपको क्लॉक सर्वर का फीचर देखने को मिल जाता है। क्लॉक पर आप किस तरह का अपना फीचर दिखाना चाहते हैं, जैसे कि आप चाहते हैं कोई फोटो वगैरह सेट हो जाना चाहिए तो आप इस पर क्लिक करके गैलरी से कोई भी फोटो वगैरह ले सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको स्क्रीन रिफ्रेश रेट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद इस फोन में आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। तो अगर सेट करना चाहते हो तो कर सकते हैं, नहीं तो ये ऑटोमेटिक भी यहाँ पर सेलेक्ट करा सकते हैं। अगर यहाँ पर सेलेक्टेड रहेगा तो ऑटोमेटिक जहाँ पे जरूरत रहेगी वहां पे काम करेगा 60 हर्ट्ज, एंड जहाँ पे जरूरत रहेगी 75 की वहाँ 75, एंड जहाँ जहाँ पे जरूरत रहेगी 120 हर्ट्ज की वहाँ ऑटोमेटिक 120 हर्ट्ज। इसमें क्या होगा, ऑटोमेटिक सेलेक्ट रहने में आपकी बैटरी काफी अच्छी यहाँ पे वर्क करेगी। अगर आप 120 हर्ट्ज के लिए सेलेक्ट करेंगे तो बैटरी आपकी काफी जाएगी। इसके बाद यहाँ पर एक फीचर आपको देखने को मिल जाता है वीडियो एनहेंसमेंट का। तो यहाँ पे आप इस फीचर को ऑन करके रखिए। अब इन, इन जो आपको फीचर देखने को मिल रहे हैं इनमें कोई भी कंटेंट आप व्यू करेंगे तो उस वीडियो का जो कंटेंट रहेगा वो आपको काफ़ी इनहेंस देखने को मिलेगा, मतलब काफ़ी अच्छी क्वालिटी आप उस वीडियो को देख पाओगे जो भी आपको यहाँ पर इसे सपोर्ट देखने को मिल रहा है। अब आप यूट्यूब वीडियो वगैरह देखेंगे तो वीडियो के कलर काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप ये सब सेटिंग को करके रख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं आपका फोन सेक होने पर फ्लैश लाइट को ऑन कराए तो आप इस फीचर को बहुत आसानी से ऑन कर सकते हैं। इसको ऑन कराने के लिए चले जाना है फोन की सेटिंग में और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपको स्मार्ट मोशन पर क्लिक करना है और इस फीचर को यहाँ से ऑन कर लेना है। आप कभी भी फ्लैश लाइट ऑन करना हो तो पहले स्क्रीन को इस तरह से ऑन कराइए और आप फोन को सेक कीजिए तो आप फोन की फ्लैश लाइट को ऑन करा पाओगे। आप चाहें तो यहाँ पे प्रेस एंड होल्ड करने पे वॉइस रिकॉर्डर सेट कर सकते हैं, कैमरा ऐप्स को ओपन करा सकते हैं। तो बहुत सारे फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे जिसको आप सेट करना चाहें कर लीजिए। इसको सेट करने के लिए आपको चले जाना है फोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद इस तरह से इसको स्क्रॉल कीजिए। स्क्रॉल करने के बाद आपको देखने को मिलेगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, यहाँ पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको देखने को मिल जाता है क्विक एक्शन, यहाँ पर क्लिक कर लीजिए।
अगर आप ऑडियो को रिकॉर्ड कराना चाहते हैं तो यहाँ पर रिकॉर्ड ऑडियो के लिए क्लिक कीजिए। अब कभी भी आपको लॉक स्क्रीन से ही किसी की ऑडियो रिकॉर्ड करने है वो भी उसे पता नहीं चले तो स्क्रीन लॉक होने पर वॉल्यूम डाउन को प्रेस एंड होल्ड करके रखिए, आपके इस फोन के अंदर वॉइस रिकॉर्डर चालू हो जाएगा और वॉइस को रिकॉर्ड करना शुरू कर देगा। वो अभी आपको पता नहीं चलेगा, कभी भी आप किसी की वॉइस को रिकॉर्ड करा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कैमरा ऐप्स को ओपन कराना चाहते हैं तो आपको वो भी फीचर देखने को मिल जाएगा। फेसबुक को ओपन कराना चाहते हैं तो वो भी फीचर रहेगा। अगर चाहते हैं कोई भी फेवरेट ऐप्स आप यहाँ पे सेट करना तो आप वो भी कर पाएंगे। तो यहाँ पर क्लिक करके आप डिफरेंट ऐप को सेट कर सकते हैं। जो भी आपको सेट करना है उसको सेलेक्ट कीजिए। लॉक स्क्रीन होने पर जब आप प्रेस एंड होल्ड करेंगे वॉल्यूम डाउन बटन को तो आपका स्क्रीन लॉक आप डाल के उस ऐप्स को एक्सेस कर पाएंगे। इस फोन में आपको इजी टच का फीचर देखने को मिल जाता है। इसको ऑन कराने के बाद आप अपनी होम स्क्रीन से काफी अच्छे शॉर्टकट को ऐड करा सकते हो। इनके बाद आप उनको अच्छे से यूज भी कर सकते हो। तो सेटिंग में जाइए, सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए, शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आने के बाद आपको इजी टच का फीचर देखने को मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके इस फीचर को ऑन कर लेना। आप स्क्रीन पर एक बॉल को आप देख पाओगे। आप यहाँ से बहुत सारे कंट्रोल कर सकते हैं अपने फीचरों के लिए, जैसे कि स्क्रीनशॉट लेना हो, कैलकुलेटर ओपन कराना हो, ये सब आपको फीचर देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पे कुछ और भी आप ऐड कर सकते हो, जैसे कि आप चाहते हो उस पर डबल टैप हो, आपको कैलकुलेटर ओपन हो जाए, तो यहाँ पे डबल टैप पर क्लिक करके आप कैलकुलेटर को सेलेक्ट कीजिए। अब इस पर डबल टैप करेंगे डायरेक्टली आपका कैलकुलेटर ऑन हो जाएगा। तो बहुत जल्दी किसी भी शॉर्टकट ऐप को ओपन कराना हो तो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो, टैप एंड होल्ड से करा सकते हो। एंड यहाँ पे आपको साइड करने पर भी ये ऑप्शन देखने को मिल जाता है, प्रेस एंड होल्ड पे है, सिंगल टैप पर है, ये सब फीचर आपको मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे आपको जो वॉल इस तरह का जो ऑप्शन, ऑप्शन देखने को मिलता है, मतलब बॉल टाइप आपको देखने को मिलती है। आप चाहें तो इसको भी रिप्लेस कर सकते हैं, जिसके लिए पर्सनलाइज पे क्लिक करके आप यहाँ पर क्लिक कीजिए, आप डिफरेंट आइकन को आप सेट कर पाओगे। अब जैसे कि आपने ये सेट किया, अब यहाँ पर कुछ इस तरह का ये आइकन भी आप देख सकते हो। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो फिर से आपको वही ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो ये काफी अच्छा फीचर है जिनको आप अप्लाई यहाँ पे करके रख सकते हो। तो जो भी आपको सेट करना हो स्क्रीन पे आपको इस तरह से अप्लाई करना है, वो आपका यहाँ पे ऑन हो जाएगा। एंड यहाँ पे इजी टच के अलावा कुछ और भी फीचर देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आपको यहाँ पे मिल जाएगा face beauty for video call का फीचर। इसको ऑन करके रखिए। अब किसी भी नंबर से आप वीडियो कॉल वगैरह करेंगे फोन से तो आपकी जो वीडियो रहेगी वो एकदम ब्यूटी मोड में ऑन हो जाएगी। तो आप यहाँ से इस फीचर को यहाँ ऑन करा के रख सकते हैं। फ्लैश नोटिफिकेशन का फीचर देखने को मिल जाता है। इस फीचर को ऑन कराने पे कोई भी कॉल वगैरह आपके फोन पर आता है तो आपके फोन की जो फ्लैश लाइट है वो ऑन होगी और आपकी ब्लिंक होना शुरू हो जाएगी कॉल आने पर। एक बार बैक बटन को प्रेस करने के बाद आपको टेक्स्ट टाइमर का फीचर देखने को मिलता है, जिसमें आप अपने फोन को वाइब्रेट किस समय से किस समय तक रखना चाहते हैं वो ऑप्शन मिल जाएगा। एयर, एयरप्लेन मोड पे आप कितने समय से कितने समय तक रखना चाहते हैं वो भी ऑप्शन रहेगा। तो ये सब आप कस्टमाइज कर सकते हैं, ऑन ऑफ भी शेड्यूल कर सकते हैं, किस समय आपका फोन ऑटोमेटिक ऑन होना चाहिए, किस समय ऑटोमेटिक डिसेबल होना चाहिए, ये फीचर मिल जाएगा। इस फोन में आपको वन हैंडेड मोड का भी फीचर देखने को मिल जाता है, जिसको आप यहीं पर आके एक्सेस कर सकते हो। इसको पहले इस फीचर को इस तरह से ऑन कर दीजिए। अब कभी भी आपको फोन वन हैंडेड मोड पर यूज करना है तो आप इस तरह से क्लिक कीजिए, आपका फोन वन हैंडेड मोड पर ऑन हो जाएगा। अब इसको एक हाथ से बहुत आसानी से आप यूज कर सकते हो। अगर आप इसको और भी रिसाइज करना चाहते हो तो इस आइकन पर क्लिक करके आप इसको और भी रिसाइज कर सकते हो, ये भी फीचर रहता है। अगर आप इसको क्लोज करना चाहते हो तो यहाँ से क्लिक कर दीजिए, ये क्लोज भी हो जाएगा। इस फोन में बाय डिफॉल्ट आपको ऐप लॉक का फीचर देखने को मिल जाता है। अगर आप इस फोन में ऐप लॉक सेट करना चाहते हो तो चले जाइए फोन की सेटिंग के अंदर। यहाँ से स्क्रॉल करने के बाद आपको मिल जाएगा सिक्योरिटी, इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए।
अब यहाँ पर आपको प्राइवेसी एंड ऐप इनक्रिप्शन पर क्लिक करके कोई भी प्राइवेसी लॉक सेट करना है। अगर आप यहाँ पे पिन लॉक सेट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो पासवर्ड ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप डिफरेंट प्राइवेसी का भी ऑप्शन को देख पाएंगे। तो जो भी आपको प्राइवेसी लॉक सेट करना है उसको सेट करने के बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन में नाम वगैरह सेट कीजिए एंड यहाँ पे डन पर क्लिक कीजिए। ऐप इनक्रिप्शन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से ऐप लॉक सेट कर सकते हो। अगर ऐप्स को हाइड करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको वो भी फीचर देखने को मिल जाएगा, जिसके लिए आप ऐप हाइडिंग पर क्लिक कीजिए और यहाँ से इस फीचर को ऑन करने के बाद किसी भी ऐप्स को आप इस तरह से ऑन करा दीजिए और कन्फर्म पर क्लिक कीजिए, ये आपका हाइड हो जाता है। और हाइड ऐप्स को एक्सेस करने के लिए स्क्रीन पर टू फिंगर्स आपको अप करना होगा। तो जो भी प्राइवेसी लॉक डाला था उसको डालने के बाद आप यहाँ पे अपने प्राइवेसी हिडन ऐप्स को देख पाओगे। तो कुछ इस तरह से आप इस फोन में ऐप्स को हाइड भी कर सकते हैं। इस फोन में फोटो और वीडियो को भी आप हाइड कर सकते हैं बहुत आसानी से और उस पर भी प्राइवेसी लॉक सेट कर सकते हैं। अगर फोटो और वीडियो को हाइड करना चाहते हैं तो फोन की एल्बम को ओपन करा लीजिए। फोन की एल्बम को जब आप ओपन कराएंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा जो कि हमने पहले से ही हाइड की है। तो हम फटाफट से इसको ओपन कराते हैं। जब इसको आप ओपन कराएंगे तो यहाँ पर आपको उस फोल्डर के अंदर जाना होगा जिसमें से आप किसी फोटो को हाइड करना चाहते हैं। जैसे कि मुझे ये वाला फोटो हाइड करना है तो इसके ऊपर आप लॉन्ग टाइम प्रेस कीजिए और यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक कीजिए। हाइड का फीचर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना तो यह फोटो हाइड हो जाएगा। यानी यहाँ पे वीडियो है तो आप वीडियो को भी सेम इसी तरह से हाइड कर सकते हो। अगर आप इसको देखना चाहते हो तो सेटिंग आइकन पर जाने के बाद आपको हिडन फोटो पर क्लिक करना है। अब आप अपने हिडन फोटो एंड वीडियो को देख पाओगे। अगर चाहें तो आप इसको अनहाइड करना तो वो भी कर सकेंगे, जिसके लिए आप इसके पास इसके ऊपर लॉन्ग टाइम प्रेस कीजिए, इस आइकन पर क्लिक करके अनहाइड पर क्लिक कीजिए, अनहाइड भी हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं जब भी आप फोटो या वीडियो को यहाँ पर एक्सेस करें तो आपका प्राइवेसी लॉक आना चाहिए, तो यहाँ से इस फीचर को ऑन कराइए। तो आप जब भी इस फोटो को एक्सेस करेंगे तो अपने फोटो का जो प्राइवेसी लॉक है वो आप डाल के इनको एक्सेस कर सकेंगे। इस फोन में आपको आई कंफर्ट का फीचर देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप अपने फोन को ज़्यादा यूज करते हैं तो आप आई कंफर्ट मोड का जरूर से यूज कीजिए। ये आपको आपके कंट्रोल पैनल में देखने को मिलेगा, इसको आप इस तरह से ऑन कर लीजिए। आप इसको अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हैं। इसके लिए आप लॉन्ग टाइम इसके ऊपर प्रेस कीजिए, कितना ज़्यादा आप वार्म करना चाहते हैं स्क्रीन के लिए वो आप सेट कर सकते हैं, कितना कूल करना चाहते हैं वो भी ऑप्शन रहेगा। अगर आप चाहें तो इसको शेड्यूल पर भी सेट करके रख सकते हैं। नाइट होने पर ऑटोमेटिक ऑन हो जाए तो आप सनसेट टू सनराइज को क्लिक करके रखिए तो नाइट होने पर ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा और दिन होने पर हट जाएगा। इसके अलावा आप टाइमर भी अपने हिसाब से सेट करके रख सकते हैं। इस फोन में आपको बाय डिफॉल्ट देखने को मिल जाता है स्क्रीन रिकॉर्ड का फीचर। अगर आप इस फोन की स्क्रीन को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो कंट्रोल पैनल को ओपन करने के बाद साइड करने पर मिलेगा आपको स्क्रीन रिकॉर्ड का फीचर। इस पर क्लिक कीजिए, सभी टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके आप स्क्रीन रिकॉर्ड के अंदर आ जाइए। अब यहाँ पे आप साउंड की सेटिंग को सेट कर सकते हैं, किस क्वालिटी को आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं, इंटरनल एंड एक्सटर्नल वो सेट कर पाएंगे। इसके अलावा आपको कोई भी स्क्रीन को रिकॉर्ड करना है किसी समय तो सिंपल इस पर ही क्लिक कर दीजिए, आपका यहाँ पे क्लिक करना होगा और अब आप इस फोन की स्क्रीन को रिकॉर्ड कर पाएंगे। वीडियो को पुश कर सकते हैं, यहाँ से सेव कर सकते हैं। आप इस फोन की स्क्रीन को शेयर कर सकते हैं किसी भी स्मार्ट डिवाइसेस पर, जैसे कि आप स्मार्ट टीवी पर इसको शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पर इस फोन में आपको कंट्रोल पैनल में ही देखने को मिल जाता है इसमें स्क्रीन कास्ट का एक फीचर।
जिसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा और वाईफाई आपकी ऑन होनी चाहिए, जिसके बाद आप अपनी फ़ोन की जो स्क्रीन रहेगी उस पर शेयर कर पाएंगे जिस पर आप करना चाहते हैं, जैसे कि आपके स्मार्ट टीवी हुआ या फिर कोई भी स्मार्ट डिवाइसेस हुआ। आप इस फोन की वाईफाई एंड इसके साथ इस फोन की हॉटस्पॉट दोनों एक साथ यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप किसी वाईफाई से कनेक्ट कनेक्टेड हैं एंड यहाँ पे आप अपने हॉटस्पॉट के जरिए उसका डाटा शेयर करना चाहते हैं तो आप अपने वाईफाई को ऑन रहने दीजिए और हॉटस्पॉट को ऑन कर दीजिए। अब आपका इसका डाटा यहाँ पर शेयर हो जाएगा। इस फोन में आपको एक शॉर्टकट देखने को मिलता है जिसमें आप अपने फेवरेट ऐप को डाल सकते हैं और काफ़ी अच्छे से उनको जल्दी से यूज कर सकते हैं, ओपन करा सकते हैं। अपने कंट्रोल पैनल को ओपन करने के बाद एक आइकन आपको देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ मैनेज पर क्लिक कीजिए। अब डिफरेंट आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, तो यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। ऐड मोड पर जाने के बाद अपने फेवरेट ऐप को यहाँ पे आप ऐड करा सकते हैं कुछ इस तरह से। तो जल्दी में किसी भी ऐप्स को आप ओपन करना चाहते हैं वो आपको देखने को नहीं मिलता, तो यहाँ पे आप ऐड करके डाल दीजिए। तो आप जब कभी भी आपको कोई भी ऐप्स जल्दी से ओपन कराना हो तो जो भी आपने सेट किए हैं इन पर क्लिक कीजिए और यहाँ से फटाफट से आप उनको ओपन करा लीजिए। तो इस तरह से आप यहाँ पे इस शॉर्टकट का भी यूज कर पाएंगे। इस फोन में आपको मल्टीपल यूजर का भी फीचर देखने को मिलता है। अगर आप इस फोन में मल्टीपल यूजर यूज करना चाहते हो तो यहाँ पे एक आइकन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। गेस्ट का फीचर देखने को मिलता है एंड यहाँ पे ऑनर का फीचर देखने को मिलता है। एंड अगर आप यहाँ पे ऐड यूजर पर क्लिक करेंगे तो एक नया यूजर यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं जिसमें आप अपना पासवर्ड वगैरह अलग बना पाएंगे। एंड यहाँ पर जो मेन यूजर आप यूज करते हैं उसका पासवर्ड एंड जो भी फोटो वीडियो जो भी डेटा रहेगा उसका अलग रहेगा। तो दोनों यूजर का आप डेटा अलग अलग यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ यूजफुल फीचर्स फोन के जिनके बारे में आज की वीडियो में आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। आशा करता हूँ ये वाला वीडियो आपको काफी अच्छा लगा होगा और अपडेट में ऐसे अमेजिंग फीचर अपडेट होते रहते हैं और नए नए फीचर फोन के अंदर ऐड होते रहते हैं। तो नई नई वीडियो इसी चैनल पे इस फोन से रिलेटेड आपको देखने को मिलेंगी, तो जरूर से इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.